इंडिया में रोड एक्सेंट्स काफी कॉमन हैं और चाहे आम इंसान हो या खास इन रोड एक्सेंट के कारण कई सारे लोग अपनी जान एक्सेंट में गवाते हैं रिसेंटली कई सारे सेलिब्रीडीज के भी एक्सेंट आपने देखे हैं किस तरह से हुएं इन accidents के multiple reasons होते हैं जैसे कि लोग का over speeding करना, truck, bus बगेरा को overloaded चलाना और drink and drive करना और इन accidents में death के reasons बनते हैं, car में seatbelt का ना पहनना, bike बगेरा में helmet का स्थमाल ना करना या फिर एक unsafe car का चुनाओ भी कई बर accidents में death का reason बनता है अकसर सबसे बड़ा खतरा over speeding truck बगेरा से बना रहता है आज road accident में एक और person जो रातो रात internet sensation बन गए थे और जिनका दिल से बुरा लगता है, वीडियो इतना viral हुआ था कि इसके बाद उन्हेंने कई सारी web series में भी काम किया था और तवी पीछे से एक truck ने उनकी bike को हिट किया देवराज bike पर पीछे seat पर बैटे वे थे और टककर के बाद उनकी death हो गई और उनके दोस्त को कुछ injuries आई इस accident में अगेन एक truck से accident देखने हो मिला, जो हो सकता है, over speeding कर रहा हो या overloaded चल रहा हो दूसरा यहाँ देवराज द्वारा helmet का इस्तमाल किया गया था कि नहीं, इसकी जानगरी नहीं है पर ऐसे कई accident आए दिन होते हैं और रोज 500 से भी जादा लोग सड़क हादसे में अपनी जान गवाते हैं जिनका reason का यह बार यह होता है कि bike में helmet का इस्तमाल नहीं किया गया था जितने लोग Corona के कारण नहीं मेरें, उससे जादा कई लोग road accident में अपनी जान गवा चुके हैं और इसलिए government को चाहिए कि strict rule अपलाए करते हैं, इन सभी trucks का चलान करा जाए जो overloaded चलते हैं या और speeding करते हैं या drink and drive करते हैं साथ में जो लोग seat belt या helmet का इस्तमाल नहीं करते हैं, उनका भी भारी चलान कटना चाहिए क्योंकि शायद तभी कोई improvement देखने को मिले, क्योंकि जान गवाने से जादा डर लोग को चलान कटने का होता है देवराज की road accident में ये untimely death सभी कलिए वापस एक सबक है hopefully लोग truck, car वगेरा speed limit में चलाएं और अपनी जान की परवा करते हुए helmet seat belt के स्तमाल ज़रू करें